सब्सक्राइब कीजिए SGM पबली स्कूल चैनल को और बेल आइकन को दवाईए नमस्कार बच्चो निंदी व्याकरण कक्षा में आप सभी का स्वागत है बच्चो आज हम कक्षा 4 का पार्ट 12 पढ़ेंगे जिसका नाम है परियाएवाची शब्द परियाएवाची शब्द तो आईए सुरुवाद करते हैं नीचे दिये गए बाक्यों को पढ़िए और समझे फूल सबको अच्छे लगते हैं पुस्प सबको अच्छे लगते हैं बचो यहाँ पे जो रंगीन सब्द हैं उसको देखिए फूल सबको अच्छे लगते हैं और फूल को हम पुस्प भी कहते हैं तो ये एकी चीज के दो नाम हो गया अलग-अलग अगला चित्र है हमारा सूरज दिन में निकलता है सूरे दिन में निकलता है तो बच्चो यहाँ पे सूरज को हम सूरे भी बोलते हैं तो ये एक ही वस्तू के दो अलग-अलग नाम हो गए बच्चो उपर दिये गए वाक्यों को पढ़कर आपकी समझ में क्या आया क्या फूल और पुस्प शब्दों के अलग-अलग परियोग से वाक्य के अर्थ में कोई परिवर्तन आया इसी प्रकार सूरज और सूरे शब्दों के अलग-अलग परियोग से आपने उनका क्या अर्थ समझा पूल और पुस्प शब्दों के अलग-अलग परियोग से दोनों वाक्यों के अर्थ में कोई बदलाब नहीं आया क्यूंकि ये शब्द एक दूसरे के समान अर्थ बता रहे हैं इसी प्रकार सूरज और सूरे शब्द भी एक जैसा अर्थ इसपस्ट कर रहे हैं एक जैसा अर्थ बताने वाले शब्दों को प्रियावची या समानार्थी सब्द कहते हैं बच्यों हमने यहां देखा चित्र में हमने फूल को पुस्प भी कहा लेकिन हमारा जो अर्थ था वो सेम ही रहा यहाँ पे हमने कहा इस वाक्य में हमने कहा कि फूल सबको अच्छे लगते हैं दूसरे वाक्य में हमने फूल की जगा उसको पुस्प बोला तो क्या उसका अर्थ बदला नहीं बदला क्योंकि हम फूल को पुस्प भी बोलते हैं दूसरा चित्र में इसी प्रकार से देखिए यहाँ पर चित्र में कहा गया है कि सूरज दिन में निकलता है तो यहाँ पर हमने जब दूसरा वाक्य पढ़ा तो उसमें सूरज को सूरे कहा गया है लेकिन अर्थ दोनों का एक ही हुआ तो ऐसे सब्दों को हम प्रयायवाची शब्द कहते हैं एक जैसा समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्दों को प्रयायवाची शब्द या समना अर्थी शब्द कहा जाता है तो बच्चों, एक अर्थ प्रकट करने वाले शब्दों को हम ब्रयवाची शब्द कहते हैं, जैसे आग, आग को हम अगनी भी कहते हैं, अनल भी कहते हैं, और पावक भी कहते हैं, लेकिन तीनों का मतलब एक ही होता है, आख, आख को हम नेत्र, नयन, लोचन कहते हैं, आकाश, आकाश को हम आसमान, नभ, गगन भी कहते हैं, इक्षा, चहा, कामना, अभिलाशा, इश्वर, प्रभु, भगवान, परमात्मा, कपड़ा, वस्त्र, पट, अंबर, कमल, सरोज, नीरज, पंकज, कृष्ण, कनहिया, गोपाल, श्याम, कृष्ण जी के नाम, तो आपको सभी को पता होंगे, कृष्ण जी को हम कनहिया भी कहते हैं, गोपाल भी कहते हैं, और श्याम भी कहते हैं, गंगा, गंगा को और किस नाम से पकारते हैं हम बच्चो, आचारे, सिक्षक, अध्यापग, घर को ग्रह, आवास, सदन, चंद्रुमा को चांद, राकेश, शशी, जल को पानी, नीर, सलील, तालाब, तालाब को किस इस नाम से पकारते हैं? सरोवर, तडाग, जलाश, तूद, दुग्द, शीर, पै, नदी, सरीता, तटिनी, तरंगिनी, पहाड, पर्वत, नग, गरी, पुत्र, बेटा, सुत्त, लड़का, पुत्री, बेटी, सुता, लड़की, पेड, विरिक्ष, तरू, विटप, मनुष्य, मानव, मनुज, नर, बादल, जलद, नीरद, मेघ, माता, मा, अंबा, चननी, मित्र, सखा, मीत, दोस्त, रात, रात्री, रजनी, निशा, शत्रू, दुस्मन, बैरी, रिपु, शरीर, तन, बदन, काया, समुंद्र, सागर, सिंधु, रत्नाकर, सिंग, शेर, केशरी, केहरी, सूरज, सूरे, रवी, भास्कर, बच्चो, यहाँ पे हमने एक ही शब्द को किस अलग-अलग नाम से पुकारते हैं, वह पढ़ा, और इवी सब सब्दों को हम प्रियावाची शब्द कहते हैं, आओ दोहराएं प्रयायवाची और समाना अर्थी शब्द एक ही होते हैं प्रयायवाची शब्दों का एक ही अर्थ होता है बच्चों यहाँ पे हमने जितने भी प्रयायवाची शब्द पढ़ें उन सब का एक ही अर्थ होता है ये था बच्चों हमारा पाठ बारा प्रियावाची शब्द आशा करती हूँ कि आप सबी को समझाया होगा धन्यवाद